देखो यहाँ पर जो है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लगभग कि जो Bank होते हैं ना, बैंकिंग सेक्टर का जो स्टॉक होते हैं, बहुत सारे बैंकिंग सेक्टर का जो स्टॉक है जो लगभग सौ रुपये का शेयर हुआ करता था, अभी वो लगभग जो है हमें ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास देखने को मिला। तो लोग सोचते हैं भाई ये तो बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है, आरबीआई डूबने नहीं देगा, बीस रुपये में ही केवल देखने को मिला, सौ रुपये का शेयर बीस रुपये में, चलो खरीद लेते हैं। बहुत सारे ऐसे हैं जो लगभग पाँच सौ रुपये शेयर का प्राइस है, अभी देखने को मिला लगभग वो हमें एटी रुपीज़ के आसपास। लोग सोचते हैं भाई पाँच सौ रुपये का शेयर है, एटी रुपीज़ में देखने को मिला, बैंकिंग सेक्टर का है। पता है ना आरबीआई है, Bank को कुछ नहीं होने देगा, मतलब हमारा पैसा सेफ है और बढ़ा तो सीधा पाँच सौ रुपये प्रॉफिट, ऐसे कुछ लोगों को मानना है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, देखो बैंकिंग सेक्टर में अगर आप निवेश करते हो तो बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं जो लगभग बहुत नीचे और मतलब अंडर वैल्यूड देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आप मल्टी बगर समझ के खरीद मत लीजिएगा, नहीं तो हो सकता है कि पछताना पड़ेगा। और आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत सारे लोगों को पता है और ये पहले की ही खबर है, हालांकि बहुत सारे लोगों को इसी वजह से पहले ही पता है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक अपडेट वर्जन में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जितने लोग नए जुड़े हैं उनको भी पता चलना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों ने पूछा कि अगर Bank डूब जाएंगे तो भाई हमारे शेयर्स का होगा क्या, होगा क्या, है कि नहीं है। अब अगर मैं आपको बता दूं तो आप गूगल से जाके पूछ सकते हो कि भाई पिछले पाँच से मतलब दस से बीस सालों में कितने Bank डूबे हैं, तो बहुत सारे Bank डूब चुके हैं, बहुत सारे, जिनके शेयर्स अब आपको गूगल में भी नहीं देखने को मिलेंगे। तो कई बार क्या होता है कि ज़ीरो हो जाएगा, तो इससे अच्छा होता है कि हमें अच्छे स्टॉक्स में निवेश करना चाहिए। चलो कुछ देख लेते हैं। देखो अगर आपके Bank फेल हो जाते हैं, मतलब किसी तरीके से Bank डूब जाते हैं, तो आपकी जो सेविंग है मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जो है तकलीफ में आ सकती है। मैं ये नहीं बोला हूँ कि आपकी जो सेविंग है वो ख़त्म हो जाए, नहीं, डूबेगा नहीं, किसी न किसी तरीके से पब्लिक को हेल्प किया ही किया जाएगा, ऐसा तो नहीं कि बीच रास्ते में छोड़ दिया जाएगा, हेल्प किया जाएगा। लेकिन हाँ, जो झटका लगेगा ना लोगों को, जो बिलीफ सिस्टम टूटेगा ना लोगों का, वो दोबारा आना थोड़ा मुश्किल होता है। बस यही होता है भाई यहाँ पर जो देखने को मिलता है। तो इसका भी एक सरल उपाय है, मतलब अगर आप चाहते हो कि मेरे साथ ऐसा ना हो कभी भी जीवन में, कभी भी जीवन में ना हो। आपको पता होगा कि जब येस Bank में ऐसी मतलब ऐ-, ऐसा खबर आया था कि लगभग येस Bank में ये फ्रॉड हुआ है करके, तो सरकार ने बोला था कि भैया पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं लगा, नहीं निकाल सकते हैं। मतलब सरकार अपने हिसाब से बताती है, देखो वो जो भी बताती है मतलब किसी न किसी तरीके से सिस्टम को बचाने के लिए, ताकि सब कुछ ठीक रहे। अब सोचो बहुत सारे लोगों के घर में शादी थे, बहुत सारे लोग घर में बीमार होते हैं जिनको हॉस्पिटल में पैसे देना होता है। अब उनको सोचो क्या होगा, उनके पास पैसे हैं, ऐसा नहीं है कि उनके पास पैसे नहीं हैं, पैसे लेकिन Bank में है, लेकिन Bank भाई उनको पैसे दे ही नहीं रहा, अब क्या करोगे, तो लोग फंस जाते हैं। इस वजह से इसका एक बहुत सिंपल मैं आपको बोलूँगा वे है, आप अच्छे और टॉप बैंकों में अपना ये करो, क्या बोलते हैं, अपना Bank अकाउंट ओपन करो। जैसे कि स्टेट Bank हो गया, H D F C bank हो गया, आई सी आई सी हो गया, एक्सिस Bank हो गया, कोटक Bank हो गया। ये पांच Bank ना आप अपने जबान पे मतलब लिख लो, मैं आपको बोलूँगा ये पांच Bank ऐसे हैं ना जो आपको बहुत ज़्यादा सेफ रखेंगे और अच्छे भी हैं। अब देखो अगर आप भारत देश में रहते हो और अगर आपको बैंकिंग सेक्टर का नॉलेज है तो ये तो आपको पक्का पता ही होगा यहाँ पर कि हमारे भारत देश में लगभग पचास Bank हैं।
फिफ्टी के आसपास Bank है। अब चलने वाले कितने Bank हैं जो मैंने अभी आपको बताया, ये पाँच छः ही Bank हैं, मतलब एक किसी और को भी जोड़ लेते हैं, ये पाँच छः ही Bank है जो लगभग पूरे इंडिया पे लगभग सही तरीके से लोगों को सर्विस दे रहे हैं और उनके ऊपर बिलीफ सिस्टम भी है। सरकार के पास लगभग यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा ट्वेल्व Bank है या एटीन Bank के आसपास है जो सरकार के पास है। आप देख सकते हैं, बताया जाता है सरकार की तरफ से अब देश में रह जाएंगे केवल बारह सरकारी Bank, सही है, बारह रह जाएंगे, मतलब और बैंकों का क्या किया जाएगा भाई, क्या किया जाएगा? और भाई क्यों रह जाएंगे बारह Bank को, और जो Bank है उनको क्या हुआ, मतलब यही पता चलता है इस, इससे कि भाई और जो Bank है वो प्रॉफिट नहीं कर पा रहे हैं। सेम समझ में आ गया होगा आपको। तो सरकार क्या करती है, या तो उनको बेच देती है प्राइवेट लोगों को, या फिर क्या करती है कि बैंकों को बैंकों में को मर्ज कर देती है। अब सरकार को लगता है कि भाई मर्ज कर दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन देखो अगर आपने सुना है ना कि अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं है तो दूसरे Bank में भी जाने से कुछ नहीं होने वाला, याद रखो, है कि नहीं है। तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा मैनेजमेंट होना ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। मैनेजमेंट अच्छा है तो आपका पैसा भी सेफ रहेगा। तो सरकार यही करती है, मर्ज कर देती है दूसरों को। तो इससे अभी देख सकते हो लक्ष्मी विलास Bank डूब चुका है। अब क्या होगा, जो शेयर होल्डर्स है उनका पैसा तो गया, शेयर होल्डर्स को कोई उम्मीद ही नहीं होती उनका पैसा वापस आने का। अब लोग सोच रहे थे भाई लक्ष्मी विलास Bank तो डूब रहा है, डूब रहा है, देखने को मिला और नीचे आ गया और नीचे आ गया, भाई ये तो कौड़ी का भाव देखने को मिला, खरीद लो खरीद लो। अब गए शेयर होल्डर्स। इसलिए बोलता हूँ कि अच्छे स्टॉक्स में पैसा लगाओ या नॉर्मल स्टॉक्स में पैसा लगाओ, गिरे हुए पटके हुए स्टॉक्स में पैसा ना लगाओ, यहाँ पर फंस जाओगे। हालांकि एक बार तो वेबसाइट में ये भी आरबीआई ने बताने की कोशिश की थी कि लगभग टेन वर्स्ट परफॉर्मेंस Bank आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर, देख सकते हो वर्ल्ड में। तो ये जो वर्स्ट परफॉर्मेंस Bank है जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, अब वर्स्ट का मतलब समझ सकते हो, मतलब अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे, सर्वाइव नहीं कर पा रहे। अब सरकारी Bank है तो आपको पता ही होगा, देखो सरकार की कोई भी बिजनेस कभी लॉस में नहीं जाती और सरकार की कभी भी कोई भी चीज़ क्या होता है, बच जाती है। अब देखो होता क्या कि सरकार की ये मान लेते हैं कि एक बिजनेस है ये डूब रही है, तो सरकार अब बोला जाएगा सरकार से, देखो सरकार से बोला जाएगा भाई देखो ये, ये यहाँ के जो लोग हैं उनको सैलरी दीजिए क्योंकि यहाँ पर जो है इनकम नहीं हो पा रहा सही तरीके से। सरकार बोलेगी चलो ठीक है भाई, सरकार की Bank है भाई डाल दो पैसा। अब मोदी जी अपने पैकेट से तो डालेंगे नहीं, उनका सैलरी कितना है, पचास हज़ार रुपये के आसपास होगा, ज़्यादा तो है नहीं। अब पचास हज़ार रुपये से मोदी जी कितने लोगों को सैलरी देंगे, पचास हज़ार जितना भी आता है मोदी जी का उनमें से तो वो कुछ पैसे डोनेट भी कर देते हैं। अब बताओ तो सरकार क्या करती है, लोगों से जो टैक्स वगैरह लेती है उन उन्हीं का टैक्स का पैसा ऐसे बैंकों में डालती है। अब ये बैंकों के जो मैनेजमेंट होते हैं ना वो आराम से खाते पीते हैं, इनको कोई टेंशन नहीं होता, इनको पता है भाई हमारे ऊपर सरकार है, कुछ नहीं होगा, तुम जितना अंदर बाहर करना है पैसे वैसे ऐसे वैसे कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। तो ये सारे चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए सरकार ने अच्छा सिस्टम निकाला है, बहुत सारी चीज़ों को असेट मोनेटाइजेशन करने की कोशिश की है, प्राइवेटाइज करने की कोशिश की है। अब इनके पास होता ना, इनकी असेट क्वालिटी पूरी तरीके से ख़राब हो जाती है बैंकों की, बहुत घटिया हो जाती है असेट क्वालिटी। और भाई बैड लोन तो इतना हो जाता है ना, मानो जैसे कि मतलब वो किसी को लोन नहीं दे रहे, अपने नाम पर पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं और लोन के नाम पर वहाँ पर बता दिए उन्होंने कि हाँ ये लोन हो गया, मतलब मैं बता रहा हूँ ऐसे मान लो कि ऐसा होता है, इतना बैड लोन हो जाता है बैंकों पे। और यहाँ पर एक लिस्ट भी जारी किया गया था लिस्ट में यहाँ पर देखो ये सारे Bank हैं जो अच्छे परफॉर्म नहीं कर पा रहे, कुछ कुछ ऐसे Bank हैं जो अच्छा परफॉर्म कर, कर पा रहे हैं, लेकिन फिर भी ये नॉर्मल वे में ये सारे स्टॉक्स ने काफ़ी मतलब अच्छे रिटर्न भी नहीं दिए थे। तो मैं आपको बोलूँगा कि सोच समझ के अगर आप बैंकिंग सेक्टर में अगर आप किसी स्टॉक्स में निवेश करते हो तो सोच समझ के, अगर आपको मल्टीबैगर स्टॉक से चाहिए तो मैं आपको बोलूँगा कि उसके ऊपर आप रिसर्च करो, बिना सोचे समझे मत खरीदो। हाँ देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि Bank डूब जाएंगे, नहीं, क्वेश्चन मार्क के साथ मैंने इस वीडियो को स्टार्ट किया और बीच में मैंने क्या लिखा, मतलब आप समझ सकते हो क्वेश्चन मार्क है पूरा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सारे Bank डूब ही गए, ऐसा नहीं है। मतलब फ्यूचर में, मतलब हर दो साल में या तीन साल में एक ऐसी खबर आते हुए नजर आएगी कि ये Bank डूब चुकी है या फिर वो Bank डूबने वाली है। हर दो तीन साल में एक Bank का नाम आ ही जाता है सामने। अब जैसे देख सकते हो इलाहाबाद Bank की टाइट फीस हो चुकी है, मतलब ये Bank भी कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, मतलब कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, प्रॉफिट नहीं दे पाया, लो मतलब बैड लोन बढ़ते जा रहे थे, कंपनी का असेट क्वालिटी ख़राब होता जा रहा था और बहुत ज़्यादा तकलीफ होने के कारण Bank ज़्यादा मुश्किल में आ चुका है, आपको समझ में आ चुका होगा। देख सकते हैं सेंट्रल Bank ऑफ इंडिया। अभी देखो मैं ये सारी चीज़ों को फंडामेंटली नहीं बता पाऊँगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, पूरे ज़्यादा हो जाएगा, इस वजह से तो मैं नाम बता देता हूँ कि देख सकते हैं पिछले लाइफ टाइम में कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं किया है बैंकों ने, 78% का नुकसान है, 78% का। अब ये Bank 2007 में आया था। अब सोचो ये स्टॉक का प्राइस लगभग हाई जो गया था लगभग दो सौ रुपये के आसपास जाने की कोशिश की थी। अब लोग सोचेंगे भाई दो सौ रुपये का शेयर तो केवल बीस रुपये में मिल रहा है, चलो खरीद लो। लेकिन खरीद लो, कोई दिक्कत की बात नहीं, आपकी मर्जी, आपका पैसा, लेकिन एक बार चेक कर लो फंडामेंटली स्टॉक अच्छा भी है या फिर नहीं अच्छा है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये Bank ख़राब है, मेरा कहने का मतलब ये नहीं है। देखो मुझसे ज़्यादा अच्छी तरीके से नॉलेज आप लोगों के पास है, है कि नहीं है? बहुत सारे तो ऐसे लोग हैं जो डायरेक्ट Bank से रिलेटेड होते हैं या वो Bank में ही काम करते हैं, तो उनको ज़्यादा नॉलेज होगा मुझसे ज़्यादा। देखो Bank ऑफ इंडिया भी ठीक था पहले, पहले ये भी एक मल्टीबैगर स्टॉक माना जाता था, लगभग इसने भी हज़ारों परसेंट का रिटर्न दिया, लेकिन अब देखो इसने एक हाई बनाया, लगभग इसने भी हाई बनाया था लगभग पाँच सौ छः सौ रुपये के आसपास, फाइव फिफ्टी रुपीज़ के आसपास तो हाई बनाया होगा। और उसके बाद आज के डेट में देख सकते हो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक आपको फिफ्टी रुपीज़ में देखने को मिल रहा है कि नहीं। देखो ये आखिर लोग पूछ, देखो बैंकिंग सेक्टर रहना ज़रूरी है कहीं पर भी, देश में बैंकिंग सेक्टर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है यहाँ पर। लेकिन देखो मैं आपको बोलूँगा कि भाई आजकल के डेट में, डेट में पैसा कौन रखना चाहता है Bank में? केवल मिडिल क्लास के कुछ लोग, जो मैं आपको बोलूँगा जो बड़े लोग होते हैं, जो रिचेस्ट पर्सन में से आते हैं, वो पैसा अपने कंपनी में लगाते हैं या फिर अपने शेयर्स में, मतलब आजू बाजू लगाते हैं, वो Bank में तो लगाते ही नहीं है। और जो मैं आपको बोलूँगा कुछ और जो लोग थोड़े तगड़े लोग होते हैं वो पैसा अपना लैंड में लगाते हैं, शेयर्स में लगाते हैं, बॉन्ड में लगाते हैं, सिक्योरिटीज़ में लगाते हैं। तो भाई Bank की बात आता कहाँ से है? तो Bank में बहुत कम लोग हैं जो पैसा अपना लोग लगाना स्टार्ट करते हैं। पूछो क्यों? आजकल के डेट में लोग एजुकेटेड हो रहे हैं भाई, इतना डिजिटल इन्फॉर्मेशन है, अगर आप यूट्यूब में जाओगे तो इतने सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, मैं क्या ही बोलूँ। इतने सारे अच्छे अच्छे टीचर या अच्छे अच्छे सी ए सी ओस वगैरह यहाँ पर आपको डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हैं और आपको बताते हैं, देश दुनिया की जानकारी आपको देते हैं। सोचो मतलब डायरेक्ट, तो ये सारी नॉलेज आजकल के डेट में लोगों के पास अवेलेबल है, उनको समझ में आती है भाई कि अगर मैंने H D F C bank में फाइव परसेंट के लिए अगर मैंने एफ डी करवाया, और जिनके पास नॉलेज है उनकी बात कर रहा हूँ मैं, और फाइव परसेंट वहाँ मुझे मिलेगा, और H D F C bank अगर शेयर में खरीदूंगा तो हो सकता है कि मुझे लगभग जो है ट्वेंटी परसेंट का भी रिटर्न मिल सकता है। तो मुझे क्या खरीदना अच्छा रहेगा? अगर मैं H D F C bank में एफडी करवा रहा हूँ, क्यों करवा रहा हूँ? क्योंकि मुझे पता है Bank अच्छा है, मेरा पैसा सेफ रहेगा, मेरी जो सेविंग है अच्छा अच्छा रहेगी। तो भाई आप शेयर्स भी खरीदोगे तो सेम आपको ऐसा ही फील होगा। तो ये क्या होता है कि जो आजकल के डेट में ना सभी लोग पढ़े लिखे हो रहे हैं, तो उनको पता है कहाँ पैसा लगाने से क्या होता है करके। अब Bank ऑफ बड़ौदा देख लो, सही ना, आप कर्नाटका Bank देख लो। अब ये देखो ये जो है ना, अब देख सकते हैं महाराष्ट्र Bank देख लो, पंजाब Bank देख लो, ये जो है ना ये सब क्या होता है ना कि अपने अपने मतलब गाँव घर के नाम रख लेते हैं लोग। अब क्या होता है कि मान सकते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको बोलूँगा, मान लेते हैं कर्नाटका Bank, सही है। अब कर्नाटका Bank आपने मान लिया, ये ज़्यादा से ज़्यादा फेमस कहाँ पर रहेगा, कर्नाटका साइड में ही रहेगा, है कि नहीं। अब अगर इसको मान लेते हैं दिल्ली साइड में लेके जाएंगे तो मुझे लगता है वहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है एसबीआई पे फोकस करेंगे और लगभग एचडीएफसी पे फोकस करेंगे, जो लगभग चार पाँच मैंने Bank बताया। तो ये क्या है ना कि पूरी इंडिया को कवर करते हैं, जो बड़े बड़े मैंने आपको चार पाँच Bank बताया, H D F C, I C I C, Axis और आई सी आई सी और कोटक, ये जो पाँच Bank मैंने आपको बताया ये पूरे इंडिया को कवर करते हैं। तो ये क्या होता है ना, ये, ये लोग फंस जाते हैं। आप देख सकते हो पंजाब नेशनल Bank, तो पंजाब में हर कोने कोने में आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन जब पंजाब के बाहर जाएंगे ना, उधर भी है, बाहर बाहर में भी है, लेकिन फिर भी एक किसी न किसी तरीके से एक छोटी सी प्रॉब्लम देखने को मिली जाती है। वहाँ पर अगर स्टेट Bank हो तो लोग वहाँ पर ज़्यादा, ज़्यादातर फोकस करते हैं। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि अगर बैंकिंग सेक्टर में ये सोच रहे हो कि भाई एक हज़ार रुपये का शेयर मुझे अगर मान लेते हैं कि सौ रुपये में देखने को मिल रहा है, तो अगर आप ये सोच के खरीद रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा रुक जाओ, एक बार सोच लो, समझ लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आप अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हो तो मैं आपको बोलूँगा IT sector में पैसा लगाओ, फार्मा सेक्टर में पैसा लगाओ, केमिकल सेक्टर में पैसा लगाओ और लगभग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में लगाओ पैसा, बहुत अच्छा रहेगा, भविष्य में मोटा पैसा भी बनेगा। बाकी मैं एक छोटा सा नॉलेज देना चाहता था, ये इन्फॉर्मेशन पहले की है, आपको पता ही होगा मुझसे पहले भी यहाँ पर। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे हैं भाई, यहाँ एंजल में अगर आप देखोगे तो डीमेट अकाउंट तो यहाँ पर फ्री में ही होता है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। और लगभग एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज देखने को मिलता है। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बहुत आराम से।